हेलो गाइस, मैं हूं पप्पू और आप सभी का स्वागत है। गाइस यहां पर नीरज, धीरज, पंकज और सोनू ये भाई परेशान करके रख दिए हैं। इन लोग का सीधा सीधा यही कहना है कि बिंदु किसे कहते हैं, बिंदु का क्या परिभाषा होता है। तो भाई साहब आज की इस वीडियो में हम आपको यही क्लियर करने वाले हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको आसानी से दिख रहा है बिंदु, ओके। और गाइस बिंदु को इंग्लिश में पॉइंट कहते हैं। यहाँ तक आपको क्लियर रहा होगा। तो आइए अब इसको आगे समझते हैं। यहाँ पर आप सबको बहुत ही आसानी से दिख रहा होगा कि अपनी अपनी कॉपी में, ये हमारा कॉपी है एक तरह का, आप समझिए यहाँ पर ये हमारा कॉपी है। तो अपनी अपनी कॉपी में पेंसिल की नोक दबाइए। तो मैंने यहाँ पर दबा रखा है एक दो तीन चार पाँच छः, तो यहाँ पर मैंने दबा रखा है तो एक काला डॉट प्राप्त होता है। तो गाइज यहाँ पर मैंने कॉपी पर जैसे ही दबाया कलम कलम से या पेंसिल से, तो हमको क्या आया, काला डॉट आया। और यही डॉट हमारा क्या है, बिंदु है, ओके। तो ये चीज़ आपको समझ इतना दूर आ गया होगा। आइए अब बिंदु की परिभाषा देख लेते हैं। गाइज यहाँ पर आप सब देख पा रहे हैं बिंदु, और बिंदु को हम आसानी से लिख दिए हैं। यहाँ पर समझिए एक स्थिति है, बिंदु हमारा एक क्या है, स्थिति है। मतलब ये कि बिंदु हमारा एक जगह है। समझिए यहाँ पर ये जो आपके सामने दिख रहा है ये इस तरह से, ये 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 और ओहो ये, तो भाई साहब यहाँ पर आप देख पा रहे हैं ये हमारा क्या है, ये एक तरह का स्थिति है। स्थिति कहने का मतलब एक जगह है, ठीक है। बिंदु हमारा एक जगह है और ना ही इसका कोई लंबाई होता है और ना चौड़ाई, मोटाई और ऊंचाई, ये सब बिंदु में नहीं होता है। बिंदु हमारा केवल और केवल एक जगह है, ठीक है। तो परिभाषा देखकर आप बिल्कुल समझ गए होंगे। यहाँ पर परिभाषा आसानी से मैंने लिख रखा है, अगर आप इसको लिखना चाहते हैं तो आसानी से इसे लिख लीजिए, ओके। तो गाइज बस आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको इस वीडियो से ज़रा सा भी सीख मिला हो तो यार bye bye, take care, best of luck.